Hello everyone, welcome back to my new video. दोस्तों, Mysore का Vrindavan Garden दुनिया के बेहतरीन गार्डन में से एक है। इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता है। यह Vrindavan Garden Mysore ट्रिप के दौरान सबसे ज़्यादा विजिट किए जाने वाला साइट है। हर साल लगभग 20 लाख टूरिस्ट यहाँ आते हैं। यह गार्डन फिल्म की शूटिंग के लिए काफ़ी पॉपुलर है। आज हम इसी गार्डन को एक्सप्लोर करेंगे और इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हासिल करने की कोशिश करेंगे। ये जो डैम दिखाई पड़ रहा है, यही है कृष्णराज सागर डैम, जो कावेरी नदी पर बना हुआ है। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत इसे सब्सक्राइब करके बेल का आइकन भी प्रेस करें ताकि आने वाले सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, Mysore का Vrindavan Garden सभी को अपनी ओर आकर्षित करता है। यह Mysore सिटी से लगभग 20 किलोमीटर दूर नॉर्थ वेस्ट की ओर लोकेटेड है और बेंगलोर से इसकी दूरी लगभग 143 किलोमीटर है। इस गार्डन में एंटर करने के लिए फीस देना पड़ता है, जो कि लगभग रुपीज़ फिफ्टी पर हेड है। Vrindavan Garden पॉपुलर है अपने प्लांट्स की वैरायटी के लिए, अपने फाउंटेन्स के लिए, अपने बोटानिकल पार्क के लिए और ख़ासकर अपनी बोटिंग के लिए। कहा जाता है कि Vrindavan Garden के निर्माण की शुरुआत 1927 में मिर्जा इस्माइल के द्वारा करवाया गया था, जो उस समय Mysore स्टेट के दीवान हुआ करते थे और इसका निर्माण कार्य लगभग पूरा हुआ 1932 में, यानी 5-6 साल का समय लगा इसे तैयार करने में। यह गार्डन लगभग 60 एकड़ की भूमि पर फैला हुआ है। इसे कावेरी इरिगेशन कॉरपोरेशन द्वारा मेंटेन किया जाता है। यह प्राइमरीली एक टेरेस गार्डन है। यह गार्डन कृष्णराज डैम के ठीक नीचे बनाया गया है, जो कि कावेरी नदी पर बनाया गया हुआ है। कावेरी नदी साउथ इंडिया की सबसे महत्वपूर्ण नदियों में से एक है।
यह गार्डन भारत का सेकंड फ़ेमस गार्डन है, जहाँ के फूल, पौधे, पक्षी, झरने और लाइटिंग देखते ही बनते हैं। इस गार्डन का डिज़ाइन कश्मीर के शालीमार गार्डन से प्रेरित होकर लिया गया है, जो प्राचीन मुगल डिज़ाइन से निर्मित है। दोस्तों, Vrindavan Garden को मेनली चार भागों में डिवाइड किया जा सकता है, जैसे main gate area, south Vrindavan, north Vrindavan और चिल्ड्रन पार्क्स आदि। साउथ वृंदावन और नॉर्थ वृंदावन एक ब्रिज के थ्रू जुड़े हुए हैं। दोस्तों, इस गार्डन का मेन गेट एरिया अथवा एंट्रेंस गेट प्रभावित है न्यू दिल्ली के इंडिया गेट से। इसका स्ट्रक्चर बहुत ही खूबसूरत है और इसके दोनों तरफ़ रोज़ गार्डन बने हुए हैं, जो कि मेन गेट को परफेक्शन प्रदान करते हैं। साउथ वृंदावन अथवा कावेरी स्टैचू वाला एरिया एक बहुत विशाल फाउंटेन के साथ गार्डन को बहुत ही खूबसूरती प्रदान करता है। साउथ वृंदावन के पास ही राइट साइड में चिल्ड्रंस पार्क बना हुआ है, जहाँ बच्चों के खेलने के सभी साधन जैसे झूला, खिलौने आदि की पूरी व्यवस्था की गई है। और बच्चों को आकर्षित करने के लिए कंक्रीट के जानवर, पक्षी और अन्य कई चीज़ें बनाई हुई हैं। दोस्तों, Vrindavan Garden में सबसे ज़्यादा पॉपुलर है यहाँ की बोट राइड, जो Karnataka स्टेट टूरिज्म डिपार्टमेंट के द्वारा चलाई जाती है। बोट राइडिंग का रेट लगभग 40 से 80 रुपीज़ के बीच है। ये डिपेंड करता है कि आप एक साइड की राइड लेते हैं या दोनों साइड की। कावेरी नदी की यह बोटिंग, जो कि साउथ वृंदावन और नॉर्थ वृंदावन के बीच में पड़ती है, यह ट्रिप को एक यादगार ट्रिप बना देती है। और दोस्तों, Vrindavan Garden का सबसे महत्वपूर्ण एवं मोस्ट पॉपुलर चीज़ है यहाँ का म्यूजिकल फाउंटेन। यह फाउंटेन डैम के वाटर प्रेशर से मेंटेन किया जाता है, जो कलरफुल लाइट्स, म्यूजिक, नाचता हुआ झरने का पानी के साथ चलाया जाता है। यह म्यूजिकल फाउंटेन नॉर्थ वृंदावन में है, जो शाम को सात बजे स्टार्ट किया जाता है, परंतु विंटर में इसे साढ़े छः बजे भी स्टार्ट कर दिया जाता है।
अब हम जा रहे हैं नॉर्थ Vrindavan Garden की तरफ। यही वो ब्रिज है जो नॉर्थ और साउथ वृंदावन को आपस में जोड़ता है। दोस्तों, यह गार्डन विजिटर्स के लिए सुबह छः बजे से लेकर रात के आठ बजे तक खुला रहता है। यहाँ रहने और खाने पीने की भी व्यवस्था है। कुछ होटल्स और इंस्पेक्शनल बंगलोज भी इसके अंदर ही बने हुए हैं। दोस्तों, वैसे तो आप Vrindavan Garden किसी भी मौसम में आ सकते हैं, क्योंकि यहाँ का वेदर हमेशा ही प्लेजेंट बना रहता है। गर्मी बिल्कुल नहीं लगती है क्योंकि हवाएं चलती रहती हैं। फिर भी यहाँ आने का बेस्ट टाइमिंग विंटर सीज़न है। यहाँ के पेड़ों को, घास को, फूलों को बहुत अच्छी तरह से मेंटेन करके रखा गया है। अब बात कर लेते हैं यहाँ तक कैसे पहुँचा जा सकता है। तो दोस्तों, वैसे तो आप कैब बुक करके भी जा सकते हैं, लेकिन ज़्यादा अच्छा रहेगा कि आप Mysore बस स्टैंड से बस से ही जाएं, क्योंकि यहाँ ज़्यादा ट्रैफिक नहीं होने के कारण बस सर्विसेज फ्रिक्वेंटली चलती रहती है। यहाँ पर गार्डन के भीतर ही बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल भी चलाए जाते हैं, जो कि पे करने पर पूरा गार्डन घूम घुमा देते हैं। और तो यदि आपके साथ बुजुर्ग और बच्चे हैं तो आप व्हीकल को हायर करके भी गार्डन घूम सकते हैं। ये है रॉयल ऑर्किड होटल, जो किसी ज़माने में राजमहल हुआ करता था। होटल के सामने से ही गार्डन की शुरुआत होती है। अंधेरा होने लगा है, थोड़ी देर में लाइट स्टार्ट हो जाएंगी, लेकिन हमारी किस्मत में म्यूज़िकल फाउंटेन देखना नहीं लिखा है, क्योंकि हमने कैब बुक आठ बजे तक के लिए किया हुआ है, इसलिए हमें वापस लौटना पड़ेगा, क्योंकि हमें बेंगलोर भी पहुंचना है। और बेंगलोर पहुंचने में डेढ़ से दो घंटे लग जाते हैं। लीजिए, लाइट तो स्टार्ट हो गई है, अब हमें लौटना ही पड़ेगा। चलिए चलते हैं, आपसे फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।